अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, welcome back to Apna teacher dot com. आज हम बात करने जा रहे हैं मीडियन पे, जो कि मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, एक इंपॉर्टेंट वैल्यू वहाँ से हमें पता चलती है। इससे पहले हमने क्या डिस्कस करा? इससे पहले हमने डिस्कस करा मीन को, उसके बाद हमने डिस्कस करा मोड को, और अब हम बात करेंगे मीडियन पे। तो मीडियन को जब हम बात करेंगे तो दो एस्पेक्ट से पढ़ेंगे, लाइक Ungrouped Data से भी पढ़ेंगे और ग्रुप डेटा से भी पढ़ेंगे। तो जब हम इसकी कैलकुलेशन सीखने जा रहे हैं तो पहले क्या, क्या ही अच्छा हो कि हम इसकी वजह जान लें कि वजह क्या है मीडियन को कैलकुलेट करने की, और आपको मीडियन से पता क्या चलता है। तो मीडियन से आपको हमेशा डाटा की सेंट्रल वैल्यू पता चलती है कि आपके डाटा की सेंट्रल वैल्यू कौन सी है। वो आपके डाटा को हमेशा टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देता है और बता देता है कि भाई आपके डाटा में ये सेंट्रल वैल्यू आ रही है और ये आपका मीडियन है। तो यहाँ पर मैं मीडियन कैलकुलेट करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, मैंने यहाँ पर कुछ वैल्यूज़ लिखी हैं। इस वैल्यूज़ में हम मीडियन किस तरीके से निकाल सकते हैं देखते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर मैंने वैल्यूज़ लिखी है one two three four five six seven eight nine, nine values मैंने लिखी हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया मीडियन क्या होता है, सेंट्रल वैल्यू पे बात करता है और आपके डाटा को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। तो अब अगर हम इस आपके अपने डाटा को हम इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, लाइक ये हमने यहाँ पर डिवाइड करा और लेफ्ट हैंड से भी डिवाइड करा और राइट हैंड से। क्यों? क्योंकि हमारे पास नाइन ऑब्जर्वेशन थी, तो हमने चार यहाँ से और चार राइट साइड से और चार लेफ्ट साइड से डिवाइड कर दिया। तो ये वाली वैल्यू हमारी क्या हो गई, ये मीडियन हो गई। क्यों? क्योंकि ये आपकी डाटा की सेंट्रल वैल्यू है। इसको आप क्या कहोगे, मीडियन कहोगे। मगर हम इस तरीके से मीडियन को कैलकुलेट नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ तो हमारे पास ऑब्जर्वेशन सिर्फ नौ है। अगर आपके पास ऑब्जर्वेशन फर्ज करो फिफ्टी या सिक्सटी आ जाती है तो आप क्या इसी तरीके से डाटा को तोड़ते रहोगे? नहीं, हमारे पास एक फॉर्मूला है जिससे हम मीडियन को कैलकुलेट करेंगे। इसकी एक और भी वजह है, अगर यहाँ पर आपके पास डाटा है ऑड नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है, ऑड मतलब नाइन है, अगर इवन में होता तो आप किस तरीके से डिवाइड करते, फाइव इधर करते थे, फाइव इधर करते थे, तो किस तरीके से आप इसको डिवाइड करते, आप नहीं कर सकते थे इसको डिवाइड। तो हमारे पास एक फॉर्मूला है, उससे हम क्या करेंगे, मीडियन को कैलकुलेट करेंगे। तो फॉर्मूला पहले देखते हैं, मगर एक बात याद रखिएगा, जब भी हम मीडियन कैलकुलेट करने जाएंगे तो हमारे पास जो डाटा होगा वो ज़रूरी नहीं है कि अरेंज फॉर्म में हो, असेंडिंग फॉर्म में हो। कभी कभार डाटा आपके पास अरेंज नहीं होता। तो याद रखिएगा मीडियन को कैलकुलेट करने का स्टेप नंबर वन क्या है, अरेंज इन असेंडिंग ऑर्डर। यहाँ पर जो मैंने लिखा है वो तो अरेंज है, मतलब छोटे से बड़े में जा रही है आपकी वैल्यू, बट नॉर्मल केसेस में ऐसा नहीं होगा, आपके पास डाटा अरेंज नहीं होगा। तो सबसे पहला स्टेप, स्टेप नंबर वन याद रखना, हमेशा डाटा को अरेंज करना है असेंडिंग ऑर्डर में। तो यहाँ तक की बात हो गई। अब हम देखते हैं फॉर्मूला क्या है। डाटा को हमने अरेंज कर लिया, अब हम जा रहे हैं मीडियन को कैलकुलेट करने किस तरीके से, फॉर्मूले की वजह। तो फॉर्मूला क्या है मीडियन का? फॉर्मूला है मीडियन का N plus one divided by two T H value. अब ये टी एच वैल्यू को देख लो कि जो भी आंसर होगा वो वाली वैल्यू देखनी है आपने, टी एच वैल्यू याद रखिएगा ये बात, टी एच वैल्यू जो है एक इंपॉर्टेंट चीज है। जब कैलकुलेट करोगे डायरेक्ट आंसर नहीं आएगा, आप उस वैल्यू पे जाओगे, जो भी आंसर आएगा वो आपकी क्या होगी, वो मीडियन होगी। तो यहाँ पर आपके पास ऑब्जर्वेशंस कितनी थी, नौ थी, ऑलरेडी हम कैलकुलेट कर चुके हैं। एन क्या होता है, एन आपका नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस होती हैं, याद रखिएगा इन सब चीजों को। यहाँ पर एन है आपके पास nine plus one divided by two T H value. Nine क्या है, नाइन प्लस वन, एक एक स्टेप से समझा रहा हूं, तो यहां पर होगी फिफ्थ वैल्यू। अब यहां पर आपकी फिफ्थ वैल्यू क्या है डाटा में, फिफ्थ वैल्यू क्या है, वन टू थ्री फोर फाइव, वही वही वैल्यू आई जो हमने पहले भी देख लिया था कि भाई अगर हम डाटा को डिवाइड करेंगे तो क्या बनेगी, तो वही फिफ्थ वैल्यू आई। फिफ्थ वैल्यू क्या है आपकी यहाँ पर, वो है सेवन। तो ये आपकी क्या है, मीडियन आपका यहाँ पर क्या है, मीडियन आपका सेवन है यहाँ पर। ये बात हमारी डिसाइड हो गई कि मीडियन आपका क्या है, मीडियन आपका सेवन आ गया। तो यहाँ पर तो यहाँ तक तो चीज़ें आसान थी कि यहाँ पर आपके पास ऑब्जर्वेशन थी ऑड ऑब्जर्वेशन। अब आ रही है आपके पास इवन ऑब्जर्वेशन, one two three four five six seven eight. यहाँ पर ऑब्जर्वेशन कितनी हो गई आपके पास, एट ऑब्जर्वेशन हो गई। मतलब कि ऑब्जर्वेशन की नंबर कितने हैं, वो इवन है, एट जो है वो आपका इवन नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो थोड़ी सी चीज़ें ज़्यादा हो जाएंगी, दो स्टेप्स हमारे, एक स्टेप्स और मजीद बढ़ जाएगा। डाटा को अरेंज करा हुआ है, जब भी करो डाटा को हमेशा अरेंज कर लेना। तो मीडियन कैलकुलेट करने जा रहा हूँ, एन कितना था, eight plus one divided by two, तो ये हो गया nine divided by two, that is equal to four point fifth value. वही बात फोर पॉइंट फिफ्थ वैल्यू। अब फोर पॉइंट फिफ्थ वैल्यू आपको कैसे मिलेगी यहाँ पर, यहाँ पर देखो फोर पॉइंट फिफ्थ वैल्यू कैसे होगी। तो यहाँ पर क्या करोगे, जब जब भी आपके पास इवन नंबर ऑब्जर्वेशन होगा तो आप एक एक करके चलो, one two three four, fourth value को लोगे और फिफ्थ वैल्यू को लोगे, क्योंकि वो कह रहा है four point fifth, four point five, वो वाली वैल्यू को आप यहाँ पर टच करोगे। तो यहाँ पर जैसे ही आपके पास इवन नंबर ऑब्जर्वेशन आएगा, पहले आपने सिमिलर वही काम करना है जो आपने ऑड में करा, आंसर आ गया फोर पॉइंट फिफ्थ वैल्यू। अब आप क्या करोगे, ऑब्जर्वेशन में देखोगे फोर्थ वैल्यू क्या है, फिफ्थ वैल्यू क्या है, इन दोनों का आप क्या ले लोगे, इन दोनों का आप मीन ले लोगे, जो हमने ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुका है। कैसे निकालेंगे मीन, फोर्थ वैल्यू क्या है आपकी यहाँ पर, फोर्थ वैल्यू है आपके पास फोर, फिफ्थ वैल्यू क्या है आपके पास, फिफ्थ वैल्यू है आपके पास सेवन। अब इन दोनों का मीन कैसे लेते हैं, मीन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, मीन कैसे निकालते हैं। तो जब आप क्या करोगे, इनका मीन लेने जाओगे, तो क्या करोगे, फोर प्लस सेवन, मीन में क्या करते थे हम, जितनी ऑब्जर्वेशन है उससे हम क्या करते थे, डिवाइड करते थे। तो यहाँ पर कितनी ऑब्जर्वेशन है, वन एंड टू, दो ऑब्जर्वेशन है, इन दोनों को आपस में हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। इलेवन डिवाइडेड बाय टू आपके पास आंसर आएगा फाइव पॉइंट फाइव। तो ये आपके पास हो जाएगा मीडियन। मीडियन आपके पास क्या हो जाएगा, 5.5। तो यहाँ पर हमने देखा कि हमारे पास वैल्यू आई 5.5। तो ये 5.5 कैसे आया, हमने यहाँ पर देखा 4.5 आया हमारे पास फॉर्मूले से। तो हमने क्या करा, फोर्थ वैल्यू उठाई, फिर हमने क्या करा, फिफ्थ वैल्यू उठाई, जो कि इस केस में क्या बन रहा था, 4 आपकी फोर्थ वैल्यू, 7 आपकी फिफ्थ वैल्यू। फिर आपने क्या करा, इन दोनों का मीन निकाल लिया। तो यही इन दोनों का मीन था। और फिर इससे हमने क्या डिसाइड करा, इससे हमने मीडियन भी निकाल लिया कि इस डाटा की सेंट्रल वैल्यू क्या थी, 5.5 जो कि मीडियन थी, और मीन हमारे पास क्या आया 5.5, जो कि सिर्फ क्या था, इन दोनों वैल्यूज का मीन था। ये बात याद रखिएगा, इन दोनों वैल्यूज का मीन था और उसने क्या रिप्रेजेंट करा, मीडियन को। तो यहाँ पर हमने मीडियन समझा Ungrouped Data का। अब रह गया है हमारा ग्रुप डेटा का मीडियन। इंशाल्लाह उसको हम नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से डिस्कस करेंगे ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you so much.